बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम and hello everyone, once again most welcome to cook with Zaru. तो आज मैं लाई हूँ shab e barat special chane ki daal की हलवे की टुकड़ी। बहुत ही सिंपल रेसिपी है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने ले ली हूँ आधा किलो चने की दाल। इसे चार घंटे के लिए मैंने भिगो दी थी। चने की दाल को मैंने कढ़ाई में डाल दी हूँ और साथ ही डाल दी हूँ आधा लीटर दूध। जितनी दाल है उतना ही दूध। अब इसे तेज़ आंच पर पकाना है जब तक एक बॉईल आ जाए। यहाँ पर देखें बॉईल आ गया है दूध में। अब इसे ढक कर मैं 30 मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ दूंगी, बिल्कुल स्लो फ्लेम पर। यहाँ पर देखें 30 मिनट हो गए हैं, दूध भी खुश्क हो गया है और ये चने की दाल भी अच्छे से पक गई है। बीच बीच में आप इसे चलाते भी रहें। चने की दाल को चेक कर लें, ये अच्छे से गल जानी चाहिए। यहाँ पर देखें ये अच्छे से गल गई है। बस अब मैं इसे निकाल कर पीस लूँगी। हल्का गर्म होने पर ही पीसें तो ये अच्छे से पिसा जाती है। अब यहाँ कढ़ाई में मैंने ले ली हूँ एक कप भरकर घी। घी इस रेसिपी में ज़्यादा जाता है। अब देखिए यहाँ पर मैं चने की पिसी हुई दाल डाल रही हूँ। अच्छे से देखिए ये पिस गई है। आप हल्का गर्म पीसेंगे ना तो ये आसानी से पीस जाती है। अगर आपको मसला हो पीसने में तो थोड़ा थोड़ा दूध ऐड करके इसे पीस लें। बस अब मेन काम शुरू होता है इसकी भुनाई। जितने अच्छे से इसे भूनेंगे ना उतना ही मज़ेदार ये हलवा बनकर तैयार होता है। यहाँ पर देखें सारी घी गायब हो गई है। जितनी भी घी इसमें डालें ना कम ही पड़ती है। तो यहाँ पर देखें अच्छे से इसे भूनते हुए कम से कम मुझे 20 से 25 मिनट हो गए हैं। जब घी इस तरह से सेपरेट होने लगे ना तब समझ जाएं कि अच्छे से ये चने की दाल भून गई है। अब यहाँ मैं ऐड कर रही हूँ पाव किलो शक्कर। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग शक्कर डाल सकते हैं। बस अब अच्छे से इसे मैं मिक्स कर दूंगी। शक्कर डालने के बाद भी इसे 10 मिनट तक भूनना है। यहाँ पर देखिए हल्का सा घी सेपरेट होने लगा है। अब ये हलवा अच्छे से भुनकर रेडी हो गया है। यहाँ मैं ऐड कर रही हूँ वन टीस्पून इलायची का पाउडर। बस अब इसे भी एक अच्छा सा मैं मिक्स दे दूंगी। अब यहाँ मैं ऐड कर रही हूँ बारीक कटा हुआ बादाम, बारीक कटा हुआ पिस्ता और एक खोपरे की गरी को मैंने कद्दूकश कर ली थी। इस चने की दाल के हलवे का मेन टेस्ट इसी खोपरे से आता है। तो आप एक सूखा खोपरा पूरी गरी अच्छे से घस के इसमें ऐड करें। डेसिकेटेड कोकोनट नहीं ऐड करें क्योंकि उसका टेस्ट और ताज़ा खोपरे का टेस्ट बिल्कुल अलग होता है। अब इसे मैं निकाल लूँगी एक थाली में टुकड़ी की शेप कट करने के लिए। मैंने थाली को ग्रीस नहीं की थी क्योंकि हलवे में वैसे ही बहुत सारा घी है। हलवे को अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। यहाँ पर मैंने एक कटोरी ले ली हूँ प्लेन सरफेस की। इससे अच्छे से हलवे को टैप कर देंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। हर तरफ इक्वल इवनली इसे स्प्रेड कर लेना है। अब इसके ऊपर से डाल देंगे बारीक कटा हुआ पिस्ता, बारीक कटा हुआ बादाम और ये खोपरा घिसा हुआ। बस अब अच्छे से इसे मैं हाथों की मदद से टैप कर दूंगी ताकि हलवे में ये सेट हो जाए। तीन से चार घंटे के लिए इसे टेबल काउंटर पे छोड़ दें। उसके बाद ये अच्छे से कट करने के लिए रेडी हो जाता है। तो आप अपनी पसंद के जिस शेप में आप चाहते हैं उस शेप में काट लें। मैं यहाँ पर डायमंड शेप में काट रही हूँ।
बहुत ही इजीली ये कट जाता है जब ये सेट हो जाता है। छुरी पे देखें हल्का सा भी ये नहीं लग रहा है। ये रेसिपी बिल्कुल ओरिजिनल और रियल चने की दाल के हलवे की टुकड़ी है। इसमें कोई भी फ्यूजन वगैरह नहीं करना है। जैसे सदियों से जो टेस्ट हम खाते आए हैं चने की दाल के हलवे में, वही टेस्ट आपको मिलेगा। ज़रूर ट्राई करें। यहाँ पर देखिए इतना अच्छा शेप बनकर ये तैयार हो गया है। तो आप भी ज़रूर बनाएं, मेरी रेसिपी को फॉलो करें। रेसिपी पसंद आती है तो लाइक करना ना भूलें। कमेंट करके भी ज़रूर बताएं कि आज की रेसिपी आपको कैसी लगी। चैनल पे नए हैं तो Subscribe करना ना भूलें। तो मिलती हूँ अगली रेसिपी में और भी मज़ेदार सी रेसिपीज़ के साथ। तब तक अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। टेक केयर। अल्लाह हाफिज़।